हेलो एवरीवन, आज है थर्टीन दिसंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Easy Trip Planners या फिर ईज माई ट्रिप कह लो इसको। आज बड़ी तेज़ी आई है, लंबे अरसे बाद चार परसेंट की तेज़ी इसने दिखाई है और पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो भाई साहब ये अब तक गिर ही रहा था। फोर्टी टू रुपीज़ से लेवल से गिर कर ही आया थर्टी सेवन, थर्टी एट पर और आज जाकर एक बड़ा मूव इसने दिखाया है। बातचीत करेंगे इस वीडियो में इस कंपनी के बारे में, साथ ही साथ कंपनी की मैनेजमेंट की क्या कमेंट्री आई उसके बारे में भी। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए, ईजी ट्रिप प्लानर चालीस रुपये से नीचे ट्रेड कर रहा है। एक महीने में तो भैया डिक्लाइन है ही, आज थोड़ी बहुत तेज़ी दिखाई है, थोड़ी क्या अच्छी तेज़ी है। एक साल में अगर देखो तो अट्ठाईस परसेंट का डिक्लाइन है। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो कर रहे हो तो इसके ऊपर पिछले दो तीन महीने से मैं वीडियो बना रहा हूँ और एक चीज़ मैंने हमेशा कही है, मतलब पिछले तीन महीने से एक ही कमेंट्री मेरी रही है कि जब भी ये थर्टी सेवन, थर्टी एट रुपीज़ की रेंज में जाता है ना, एक तेज़ी आती है जो इसको फोर्टी टू से फोर्टी फोर के लिए रेंज में लेकर जाती है। लेकिन वापस जो फोर्टी टू से फोर्टी फोर का जो रेंज है वहाँ पर एक रेजिस्टेंस भी बैठा हुआ है जो इसको वापस नीचे की तरफ धकेलता है और जहाँ से शुरू हुआ था वहीं पर आता है, फिर वापस मूव आता है, वापस अटेम्प्ट करता है, लेकिन वही लेवल से फिर गिरता है ये। अभी वापस देखो तो दोबारा तेज़ी बन रही है। और ये मैंने आपको बहुत पहले बताया भी था कि यहाँ पर अगर जिनको रिस्क लेना है बाइंग का, उनके लिए थर्टी सेवन, थर्टी एट का रेंज होना चाहिए। लेकिन हाँ, फिर बा-, उसके बाद ज़्यादा लालच भी नहीं करनी चाहिए। अगर ये फोर्टी टू से फोर्टी फोर की रेंज में जाएगा तो भाग जाओ यहाँ से, सिंपल सी बात है, भाग जाओ यहाँ से। और हालांकि एक्सपेक्टेशन अभी इनके दिसंबर क्वार्टर से काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी बड़ी एक्सपेक्टेशन है। यहाँ पर देखो तो भैया ईज माई ट्रिप जो है वो प्रॉमिस कर रही है कि भैया इनके मतलब सो मतलब एक्सपेक्ट कर रही है कि इनके जो क्वार्टरली रिजल्ट्स होंगे उसमें तीस परसेंट का ईयर ऑन ईयर इंक्रीज आएगा, क्योंकि फेस्टिवल सीज़न कह लो या फिर, अ, फेस्टिवल सीज़न तो था ही, उसके अलावा अगर देखें तो वर्ल्ड कप के मैचेस भी थे, तो लोगों ने काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल उन दौरान में करा हुआ था, जिसके चलते कह सकते हैं कि चीज़ें बेहतर होगी। और देखो यहाँ पर कन्वर्जेशन हुआ है C N B C T V eighteen के साथ, जो कंपनी के को फाउंडर है ईज माई ट्रिप के, उनकी तरफ से। और उनका ये कहना है कि optimistic about the current quarter, जो भी इनके क्वा-, जो भी करंट क्वार्टर है दिसंबर का, particularly during Christmas which concludes with the long weekends, and he noted that the winter vacation season is favorable for the business. और जिसके चलते लोग ज़्यादा ट्रैवल भी करेंगे, जो ट्रैवल टूरिज्म इंडस्ट्री है वो ज़्यादा यहाँ पर ग्रो होती नज़र भी आएगी। और देखो उसमें कोई शक की बात नहीं है, वो हर बार ये चीज़ होती है, ठीक है। ये मार्केट पहले से जानता है कि बुकिंग्स वगैरह ज़्यादा होती है, मतलब होती है, चाहे वो होटल्स की बुकिंग की बात करो ट्रेन रिजर्वेशन की बात करो, बस बुकिंग की बात करो, कैब सर्विसेज की बात करो, ये ज़्यादा होती है यहाँ पर। और यहाँ पर भी वो चीज़ आपको देखने को मिलेगी, डेफिनेटली यहाँ पर देखने को मिलेगी। और ये मैं पहले भी बोल चुका हूँ। कंपनी को लेकर आज वॉल्यूम बड़ी क्वांटिटी में रहे, तकरीबन दो करोड़ के आसपास शेयर यहाँ पर ट्रेड हो रहे हैं, क्योंकि काफ़ी बड़ा नंबर सही है। इतना ही नहीं, यहाँ पर देखा जाए तो according to money control user hundred percent लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, हंड्रेड परसेंट लोग। कंपनी में अगर आप लास्ट कुछ ट्रांजेक्शन देखोगे जून के, तो भाई साहब बिकवाली के थे प्रमोटर के, और बड़ी क्वांटिटी में बिकवाली करी थी फोर्टी टू फोर्टी रुपीज़ के रेंज में। और बड़ी बात यह है कि डिविडेंड भी इन्होंने अनाउंस करा है, दस पैसा पर शेयर का डिविडेंड, और उन सबको मिलेगा जिनके पास ईज माई ट्रिप के शेयर उन्नीस दिसंबर से पहले होंगे, उन सबको डिविडेंड मिलेगा। तो डिविडेंड हालांकि अच्छी, इन्होंने देखो दो हज़ार बाईस में पिछले साल डिविडेंड नहीं पे करा था, इस बार अनाउंस करा है डिविडेंड, जो कि अच्छी बात है ये, ठीक है। और जहाँ तक इनके नंबर्स देखें तो बेहतरीन ग्रोथ है पिछले दो सालों में, जो कि अच्छी बात है। अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस देखेंगे तो इनके रेवेन्यू में उतना बड़ा ग्रोथ नहीं है। हालांकि दिसंबर के नंबर्स अच्छे आते हैं, क्योंकि अगर आप देखो दो हज़ार बाईस में एक सौ तीस करोड़ का इनका रेवेन्यू था, बाद में घट के सौ करोड़ गया, लेकिन सितंबर में इंक्रीज़ हुआ और अभी दिसंबर में भी उम्मीद करेंगे कि इंक्रीज़ हो, और डेफिनेटली इंक्रीज़ होने के चांसेस ज़्यादा ही है। प्रॉफिट भी देखो तो भाई साहब अच्छा प्रॉफिट था इनका, शानदार प्रॉफिट था सितंबर में। तो दिसंबर का नंबर देखना होगा कि भैया कितना और ऊपर की तरफ जाएगा, क्योंकि देखा जाए तो पिछले साल दिसंबर में चौवालीस करोड़ का प्रॉफिट था और पिछले क्वार्टर में इक्यावन करोड़ के आसपास का प्रॉफिट रहा है, ज़रूर है। और जहाँ तक वैल्यूएशन की बात करें, देखो शेयर देखने में चालीस रुपये का सस्ता लगता है, लेकिन वैल्यूएशन को भी देखना चाहिए। पैंतालीस का इसका पी रेशियो है, सेक्टर पी सेवेंटी वन का है, सस्ता आप कह सकते हो इसको। कोई भी एनालिस्ट हालांकि खरीदारी करने की बात यहाँ पर नहीं करे, उसे कुछ रीजंस भी है, क्योंकि देखा जाए तो ये एक रेंज में अटक रहा है। और दूसरी बात यह है कि वो इस सेक्टर से बिलोंग करता है जहाँ पर कंपटीशन जो है वो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा कंपटीशन है। चाहे अगर हम रिजर्वेशन की बात करें, टिकट वगैरह की बात करें, बहुत सारी ऐप्स आ गई है, बहुत सारी वेबसाइट्स आ गई है जहाँ से ये चीज़ें हो रही है। और शेयर होल्डिंग को लेकर देखें तो जो प्रमोटर है उनकी होल्डिंग 65.54% के आसपास की है। हालांकि प्रमोटर ने बिकवाली भी करी थी, उनकी 74.90% की होल्डिंग थी, अभी घटी है। और उसके अलावा देखिए तो म्यूचुअल फंड्स ने भी बहुत बड़ी बिकवाली करी, 0.61% की होल्डिंग सिर्फ 0.06 पर आ गई। तो म्यूचुअल फंड लगातार बेच रहे हैं। डोमेस्टिक की बात करें तो 2.21% की होल्डिंग 2.37 पर आई है। एफ आई एल्स की जो 2.31% की होल्डिंग है वो 2.30 पर आई है। तो देखा जाए तो उन्होंने भी थोड़ी बहुत बिकवाली करी ज़रूर है। तो दे तो शेयर होल्डिंग पैटर्न जो बड़े बड़े फंड हाउस की मैं देखूँ तो भैया उतनी ज़्यादा फेवरेबल नहीं लग रही है। ज़्यादातर क्वांटिटी जो है वो प्रमोटर के पास है, इसके अलावा रिटेल और अदर्स के पास है।
रिटेल इन्वेस्टर के पास 16.84% की होल्डिंग है, अदर पार्टीज के पास 12.89% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। देखिए ओवरऑल अगर मैं बात करूँ ईज माई ट्रिप को लेकर, तो जैसे कि मैं पहले भी बोल चुका हूँ, मैं अब भी कहूँगा कि 42 से 44 का जो लेवल है वो एटलीस्ट शॉर्ट टर्म के लिए मुझे लगता है कि प्रॉफिट टेकिंग का लेवल होगा। लेकिन जिस दिन इसने 45 रुपीज़ के लेवल को तोड़ दिया तो फिर ये 50-55 तक के भी लेवल दिखा देगा, अगर तोड़ने में सक्सेसफुल रहा तो। अगर सक्सेसफुल नहीं रहा तो वही फिर वापस 42 44 की रेंज को घूम कर ये 35, 36, 37 की रेंज में भी आपको देखने को मिल सकता है। और दिसंबर के नंबर अच्छे आएंगे, जिसके चलते अगर तेज़ी भी आएगी यहाँ पर तो वो एक टेम्पररी तेज़ी होगी मेरे हिसाब से, क्योंकि उसके बाद कि जब मार्च के और जून के नंबर्स आपके सामने आएंगे वो उतने अच्छे नहीं होंगे, तो वापस से एक बड़े डिक्लाइन के लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। तो यहाँ पर अगर आप खरीदारी भी कर रहे हो तो भैया आपको जो नज़रिया है वो पहली चीज़ लॉन्ग टर्म का तो कतई नहीं होना चाहिए, शॉर्ट टर्म का ही होना चाहिए। और जैसे कि मैंने कहा कि ये जो मूव मुझे लग रहा है मैं उतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं हूँ। हाँ, हो सकता है कि ये 42, 44, 45 की रेंज में आपको देखने को मिल जाए, लेकिन फिर वापस पहिया घूमेगा इसका और वापस नीचे भी आएगा। हाँ, तेज़ी अगर तभी बनेगी यहाँ पर जब दिसंबर के नंबर बहुत अच्छे आ जाते हैं यहाँ पर, फिर ये एक भागना शुरू करेगा। लेकिन उसके बाद के नंबर्स जो हैं दो क्वार्टरों के, वो उतने ज़्यादा मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ कि अच्छे आएंगे, तो बाद में एक डिक्लाइन भी के लिए भी आपको तैयार रहना पड़ेगा। तो अभी के लिए ईजी ट्रिप प्लानर को लेकर मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि यार देखो, एक रेंज में ये अटका ज़रूर है, तो अभी जिस लेवल पर है वो डेफिनेटली एक रिस्की लेवल है, ठीक है, क्योंकि मिड में है, ठीक है, मिडल में है ये 37-38 रुपीज़ का लेवल वो है जहाँ पर रिस्क लिया जा सकता है, जिनको रिस्क लेना है वो। लेकिन एटलीस्ट 42 44 का वो लेवल होगा जहाँ पे प्रॉफिट टेकिंग आती है। और जो 40 रुपये का अभी लेवल है वो एक मिड वाला लेवल है, तो यहाँ से मैं उतने बड़े गेन की एक्सपेक्टेशन पहली चीज़ नहीं कर रहा हूँ। यही वजह है कि मैं अभी के लिए इसको अवॉइड करना ज़्यादा पसंद करूँगा। और बाज़ार आज गिरावट के मूड में रहा है, लेकिन यहाँ पर तेज़ी है जो कि काफ़ी अच्छी बात है, तेज़ी है। देखते हैं कि एक दिन की तेज़ी, क्योंकि देखा जाए तो अब तक ये गिर ही रहा था, ठीक है, तो ये एक दिन की तेज़ी पर भरोसा कर सकते हैं कि नहीं वो देखना होगा। तो पहली चीज़ तो ये कि भैया मैं अभी तो इसको अवॉइड करूँगा क्योंकि एक दिन की तेज़ी पर मैं भरोसा नहीं कर रहा हूँ। और नंबर्स अच्छे आएंगे ऐसे मैं एक्सपेक्टेशन कर रहा हूँ, लेकिन देखते हैं कि किस तरीके से नंबर्स आते हैं। और जैसे कि मैंने कहा मैं लॉन्ग टर्म के लिए इस पर भरोसा नहीं करूँगा, शॉर्ट टर्म के लिए जो, जो लेवल मैंने बताया है वो ही मैं यहाँ पर प्रेफर करना ज़्यादा पसंद करूँगा अभी के लिए। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और ईजी ट्रिप प्लानर्स के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.